तो ये दूखो प्यारे बच्छो एक अच्छा सा सवाल है एक काता है एक यह कैप सीटर है, पियोर कैप सीटर है उसके इंडोक्ष Reiक्रास में अक्स बोल्टेज सॉर्स लगा देता हूं अगर मैं इस कैप सीटर के क्रास एक बोल्टेजर चर्स लगा दूँ एज फंक्शन voltage lag current यहां से current in phase with voltage current phage में नहीं होती voltage के current 180 degree lag नहीं करती है यहां से lead नहीं करती है current lag voltage by 90 degree current lag नहीं करती है current lead करती है एहां से ठीक है आयोब की अब समझ रहे हो तो यहां से तुम देखो क dys czas डॉब आग्म बनाओगे तो इधर जो है voltage across the capacitor आएगा और इधर यहां से current यहां से current आएगा तो current pi by 2 यहां से lead करती है आई हो की आपको पता होगा यह तीक है और यहां से इन दोनों current और voltage में जो अगर तुम देखोगे phase का difference delta phi यहां से वो pi by 2 है तो कहता है energy consume तो energy consume average power जो consume है वो IRMS VRMS voltage current cos phi phase difference pi by 2 है तो average जो power है mathematically वो 0 consume हुआ that is यहां से तुम देखोगे प्यारे बच्चो तो D option सही हो गया ठीक ना लेकिन अगर आप सोचो कि यह power क्यों नहीं इस source से power क्यों नहीं लेता capacitor क्योंकि यह physical meaning बता होगे during the positive half cycle capacitor charge हुआ ठीक है it does not consume energy from the source that is D option say it again thank you